मिर्च के पौधों में अक्सर फूल तो लगते हैं, लेकिन फूल झड़ जाते हैं और मिर्च सही से नहीं होते हैं। तो इसके लिए एक ऐसा फर्टिलाइज़र बताऊँगी मैं, जिसको कि यूज़ करने से मिर्च के पौधे में ना तो फूल गिरेंगे और मिर्च बहुत सही से पूरा पौधा भर जाएगा मिर्चों से। तो पूरे वीडियो में बने रहेगा। आज के वीडियो में मैं आपके साथ में यही शेयर करूँगी, क्योंकि मैं अपने पौधों में भी यही डाल रही हूँ। तो देखिए, ये मेरा मिर्च का पौधा है और इसमें देख सकते हो आप छोटे छोटे मिर्च लगे हुए हैं। ये पौधा मेरे किसी और प्लांट्स के साथ में लगा हुआ था, तो मैंने इसको सेपरेट करके इस गमले में लगा लिया है। देखिए, इस पौधे में भी बहुत सारी मिर्ची लग रखी हैं और अभी साइज इनके छोटे हैं, छोटे छोटे हो रहे हैं और एक तरफ से फ्लावरिंग भी हो रहा है और एक तरफ से फ्रूटिंग भी होते जा रहा है इसमें। तो आज मैं इसमें दो फर्टिलाइज़र डालूंगी फ्रेंड्स, दोनों ही बहुत पावरफुल हैं और इसको यूज़ करके आप एक बार ज़रूर देखिएगा। देखिए, इसमें से एक फर्टिलाइज़र ये है, इसको मैंने बॉटल में बंद करके रखा हुआ है। एक केले का छिलका है और मैंने इसको बारीक बारीक काट करके और एक छिलका साबुत ऐसे ही इस बॉटल में मैंने डाल दिया था और पानी आधा इतना डाल दिया। आप देख सकते हो कितना पानी है। तो ये अच्छी तरह से बिल्कुल फर्मेंटेशन हो चुका है। अच्छा, तीन चार दिन हो चुके हैं मुझे इस इसको बॉटल में डाले हुए। तो बहुत अच्छा लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है फ्रेंड्स। इसको यूज़ करने से पहले अच्छी तरह से शेक कर लेना है, हिला लेना है ताकि ऊपर नीचे सारा एक सार सा हो जाए। और इसको डायरेक्ट नहीं डालना है, थोड़ा सा अमाउंट लेके मैं जैसा थोड़ा सा मैंने आधा से आधा जग लिया है और उसमें मैं दो जग जैसा पानी में इसको मिक्स करूँगी। तो क्योंकि क्या इसको डायरेक्ट डालने से पौधा को नुकसान हो सकता है, पौधा बनने के बजाय मर सकता है, बहुत हार्ड होता है ये। तो पानी इसमें दो तीन से चार गुना पानी आपको डालना है, जितना अमाउंट में आप डालते हो पौधों के हिसाब से। आप देख सकते हो कितना थोड़ा सा मैंने लिया है और उसमें पानी की मात्रा बाल्टी में पहले से डाल रखी है मैंने। आप देखिए कितना पानी है इसमें, तो इससे तीन चार गुना पानी होना चाहिए। और केले के छिलकों में गुणों का भंडार है इसमें, पौधों के लिए बहुत ही, हमारे लिए तो होता ही है, इसका छिलके का बहुत फायदा होता है पौधों में। इसमें calorie, carbohydrate, sugar, fibre, protein, potassium, vitamin A, calcium और आयरन जैसे बहुत सारे पोषक तत्वों का भंडार होता है इसमें। तो ये पौधों के लिए तो बहुत ही लाभकारी है। इतने सारे गुण अगर हैं तो तो ऑब्वियसली पौधों में तो इसका यूज़ कितना ज़बरदस्त होगा। फ्रूटिंग में बहुत हेल्पफुल होता है ये वाला पोटेशियम के कारण। और दूसरा फर्टिलाइज़र है वो भी बहुत पावरफुल है, देख सकते हो आप फ्रेंड्स, ये है चाय पत्ती। चाय पत्ती में बहुत पावरफुल पोषक तत्व है। इसमें magnesium, phosphorus, calcium, nitrogen, potassium जैसे पोषक तत्व का गुणों का भंडार है चाय पत्ती भी। तो देखिए थोड़ा सा पिंच डाल ले रही हूँ मैं, आधा चम्मच के लगभग। मुझे पहले डालना था पानी डालने से पहले, तो मैंने इसको अब डाल दिया क्योंकि शाम भी हो रही है और जल्दी जल्दी काम भी निपटाना है, तो इस चक्कर में थोड़ी सी आगे पीछे हो गया फ्रेंड्स। उसको पहले मैंने डालना था इसमें। देखिए इसमें मैं पहले डालूंगी इसको, और जब भी डालें तो गुड़ाई करके डालें। देखिए मैंने इतना थोड़ा सा लिया, आधा चम्मच के लगभग लिया, क्योंकि ये फ्रेश है। अगर चाय पकी हुई होती है, चाय से बनी हुई होती तो एक चम्मच डाल सकते थे। तो देखिए अब मैं डालूंगी इसमें पानी, केले वाला पानी। और तो इसलिए मैंने अमाउंट बिल्कुल कम लिया है, दोनों के अमाउंट मैंने कम लिया क्योंकि दोनों में गुणों का भंडार है और ज़्यादा नहीं देना है। अब इसमें भी डालूंगी मैं थोड़ा सा। और जब भी इस तरह का फर्टिलाइज़र डालते हैं तो शाम के समय ही डाला करें फ्रेंड्स। तो इसमें चाय पत्ती का जो काम है ये बहुत हेल्पफुल करता है पौधे के ग्रोथ में, पौधे के विकास के लिए। इसमें ये मिट्टी को एसिड बना एसिडिक बनाने में बहुत हेल्प करता है। और चाय पत्ती में मौजूद गुण पौधों के जो जितने भी बीमारी होते हैं उससे लड़ने के लिए पौधे को ताकत भी देती है। तो लेकिन इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि चाय पत्ती में नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए इसका इस्तेमाल हमें बिल्कुल हिसाब से करना है, ज़्यादा नहीं करना है ताकि पौधे को नष्ट ना हो। और जब भी हम इसको यूज़ करें तो मिट्टी के साइड में इसको डालें। देखिए इतना बच चुका है, इसको मैं दूसरे पौधों में डालूंगी मैं। और इसको महीने में एक बार ही डालें, ज़्यादा बार बार नहीं डालना है। बार बार डालने से ये पौधे को नुकसान पहुंचा सकता है। और जब भी डालेंगे तो हमें आधा चम्मच के, जब फ्रेश चाय पत्ती है तो आधा चम्मच डालेंगे पौधे के हिसाब से। और यूज़ की हुई चाय पत्ती जब डालेंगे तो धो करके डालेंगे उसको, ताकि उसका मीठापन निकल जाए। उसको महीने में एक बार ही डालेंगे, बार बार नहीं डालेंगे क्योंकि ये पौधे को नुकसान पहुंचा सकता है। और जब डालेंगे तो मिट्टी साइड से निकाल करके उसमें डालेंगे और ऊपर से फिर मिट्टी डाल देंगे, तो पौधे पौधे के रूट के सामने बिल्कुल नहीं डालेंगे। और एक महीने का अंतराल ये है कि इसको ना एब्जॉर्ब करने में टाइम लगता है मिट्टी में घुलने में। इसके पौधों में फूल लगने के बाद झड़ने का एक रीज़न ये भी होता है कि ज़्यादा पानी डाल देते हैं पौधों में कई बार, तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है। जब देखेंगे ऊपर की मिट्टी सूखी लग रही है तभी डालेंगे, इससे भी पौधों के जो फूल होते हैं वो झड़ते हैं, वो गिरते हैं। तो हमें पानी सोच समझ के डालना चाहिए, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए जिससे कि इसके फूल गिर जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये रही मेरी जानकारी आज के वीडियो में। कैसा लगा आपको? अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ में।